काफी सारे पेशेंट हमारे पास में आते हैं पुछते कि क्या डिप्रेशन का इलाज जो है क्या वो जिवन बर करना पड़ेगा कितनी दिन गुली खाना तो आज मैं आपसे बात करने वाला हूं डिप्रेशन के गुलियों का सेवन इलाज कितनी दिन करना चाहिए कि हमारे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है मैं डॉक्टर दीपक करेकर मनुविकार सेक्स रोख सम्मों दधा वेशनमक्य तग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं आपको बता ह है कि depressions पांच से लेके 15 प्रतिशत लोगों को depressions at any given time है ठील एक समय पर कहीं भी लोगों को depressions है अर अव्य जो आ Adventures आ्र रहा है उसमें से तो अयसा बताए गया कि कम से कम 25 प्रतिशत लोगों को depressions हो सकता है कोई भी एक समय पर पॉपुलेशन काफी वजह से आते रहता है जिंदेगी में कोई टेंशन से आते विनावजह का अंदुर नहीं कुछ प्राब्ले में तो डिप्रेशन हो सकता है मतलब केमिकल इंबैलेंस के वजह से कि कि ऑ डिप्रेशन में कंजरी लाच करते हैं में आज जो बता ने वालौ हो नके वारे बता रहा है जो मेंडिस्ट चलू करते हैं मिंहार सेरोटोनिन और आपनेफिरिए कि इनिपीटर या फिर ट्रियूस्थर जो है वह दंधर हम पुलते हैं और दोस पूरा देने के बाद में चार से छहहब दोस्का दिखा जाता है और चार से छेप्ते में पेशन को पचास से असी प्रतिशत आराम पड़ता है जैसे ही वो आराम पड़ता है मगर भीमारी चालू है continuous मगर आराम दिखा जाता है जैसे भूख अच्छी लगना या नीन अच्छी आना या उदा सिंता कम होना फिर उस समय होता है कि लोग दवाई बंद कर दालते हैं मतलब समझो अभी यहां पे यहां पे है नॉर्मल फेस तो ऐसा नीचे गया है कि अभी डिपरेशन हो गया अब वहां दवाई चालू कर दिया दवाई चालू करने के बाद में फिर से वह उसका मूड अपना चलो जाता है तो लोग अभी यहां दवाई बंद कर दालते हैं क पिर से नीचे जाए गया और दी जाने के बाद में फिर वैसे की वैसे बोल देखो फिर से डिपरेशन आ गया दुबारा हो गया एक्चलियो दुबारा होए नहीं वह पहले वाले ही है तो फिर यहां दवाई चालू रखे मतलब अपने आपने खुदने दवाई नहीं मतलब छे से नौ मेहने तक तो वह कंप्लीटली नौर्मल हो जाएगा पहले जैसा था वैसा अब सवाल आता है कि अभी क्या दवाई अभी चालू रखना कि नहीं रखना तो यूजिली साइकेटरिस्ट के पास में आप जाते और साइकेटरिस्ट आपको दवाई प्रिस्का रखो एक साल के बाद में फिर दिरे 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 दवाई बंद कर डालो और फिर एका दो मैने में दवाई बंद करके आपका जीवन नार्मल हो जाएगा इधिए सब्सक्राइक इसको आता है मतलего अच्छा होने के बाद में फिर से कभी कुछ हो गया साल दो सालसी साल के बाद में फृषर डिप्रेशन लोग पो Republicans कैसा गया फिर आते हैं डिस्टर्ब हो हो सकता सरदर फिस से नहीं हो सकता ब्लेड पिलिश की दवाई किती दिन खाना बड़ेगी मतलब एससी काफ़ी से बीमारिय है कि जिनके दवाई भी बहुत खाने पड़े है डबल दबल है डाएटैक भी आते रहे तो इक दुसरा अगय है तो तो एवरेज में धाई से तीन साल तक पिशंट ने दवाई खाना चाहिए अच्छा फिर से अच्छा हो जाएंगा हो 6-9 मेने साल तर अच्छा हो गया अच्छा हो गया तो दवाई बंद कर सकते हैं मगर उसको इदी तीसरा अटक आ गया डिप्रेशन का वो कभी भी आ सकता है और नहीं भी आ सकता है ऐसा नहीं कि आना ही चाहिए सेकंड या थर्ड एपिसोड तो फिर एंटिप्रेशन जो हो जिन्देगे वर उसको खाने पड़ेंगे चुट कर रहा नहीं है और ऐसे कुछ एंटिप्रेशन जो है कि जिनका साइड इफेक्ट बहुत कम है ऐसे यह आप एंटिप्रेशन खाते हो या पेशन को प्रिस्काइब मतलब करने के बाद में लेता है तो फिर वो जिंदेगे वर भी उसने खाय तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इस तरह का का दवाई का एलाज है और सपसके साइड़ साथ पेशन्त को सप्ऩोर्ट करना सबाट्यु पड मेंसाइख कुछ यह कद अपर में वह इसको अलग यह एअर- वह रस लिए-वह म करते रहते हैं तो भी सप़ोई सभी आलाज है और यह करते है तो वह अपनी खुद की अच् करता है तो यहां तो इतना ही है कि पेशनक का एलाज होना ज़रूरी है पूरे डोस में हए को इतने हैं कि ती इसार के विचार बार बार आते हैं घ्याए 1957 का उसने अटुंडиком किया हुआ है हूए और ऐसा लगता है डॉक्टरह को और इसको भी है कि सुनद कभी भी कर लाँ यह बहुत बार-बार मतलब उसके तरफ भाग रहा है तो इलेक्ट्रो कन्वर्जिव थेरेपी एसीटी देना बहुत ही जरूरी है वह इंडिकेशन है उसका क्योंकि दवाई का असर आने को तीन अपते से चार अपते लगते हैं तब तक हम इंतदार नहीं कर सकते क्यों उसमे को इस ट्रेस आते हैं तो उसमें अपने आपको बैलन्स रखना तो उसके लिए आप कंसल्टन की हेल्प लेते हैं कॉंसिलर की हेल्प लेते हैं साइक इसके लिए तो दुबारा अटैक आने की संभावना बहुत कम हो जाती है आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो जरूर करो और बेल का जो चिनना था उसके उपर आप हिट करो क्लिक करो ताकि आपको मेरे वीडियो सबसे पहली बार आएंगे उसका इंटिमेशन आपको सबसे पहले बार आएंगा आपको अच्छा लगा तो जरूर उसको लाइक करो काफी सारा लोगों को डिप्रेशन है मैंने कि वरे मटच।